Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी english एडुकेटर, और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं class 12th की जो आपकी सप्लीमेंट्री बुक vistas है उसका chapter should wizard hit mommy का पार्ट 2 Explanation. अगर आपने हमारा पार्ट 1 नहीं देखा है तो जल्दी से जाइए और पार्ट 1 देख के आइए, क्योंकि आज हम पार्ट 2 स्टार्ट कर रहे हैं। मैं एक छोटा सा ओवरव्यू दे देती हूँ कि पार्ट 1 में क्या हुआ था। पार्ट 1 में ऐसा हुआ था कि जैक है एक फादर, वो अपनी बेटी जो को नींद कराने के लिए, नैप्स दिलाने के लिए, सुलाने के लिए रोज़ स्टोरी सुनाता है और स्टोरी हमेशा सेम ही होती थी। यानी कि एक रॉजर स्कंक, एक रॉजर करके हीरो होता था जो कभी फिश होता था, कभी स्क्विरल होता था, और इस बार जो वो स्टोरी सुना रहे थे वो थे रॉजर स्कंक। स्कंक एक एनिमल होता है जो कैट जैसा दिखता है, ब्लैक कलर का। अब उनकी स्टोरी यूजुअली ऐसी होती थी कि रॉजर को कोई प्रॉब्लम होती थी, वो आउल के पास जाता था, आउल उसकी प्रॉब्लम सॉल्व कराने के लिए कहता था विजर्ड के पास जाओ, और विजर्ड प्रॉब्लम सॉल्व करके बदले में कुछ पेनीज यानी कुछ पैसे ले लिया करता था। अब रॉजर स्कंक की प्रॉब्लम ये थी कि उसमें से बहुत गंदी स्मेल आती थी और सारे दूसरे एनिमल्स उससे दूर भागते थे। वो बहुत रोता था इस प्रॉब्लम से, तो वो आउल के पास गया अपनी प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए। आउल ने इसको भेजा विजर्ड के पास यानी जादूगर के पास, तो विजर्ड ने उसकी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी और उसको रोजेज यानी कि खुशबूदार गुलाब के फूलों की स्मेल दे दी और उसके बदले में उससे उसने 7 पेनीज लिए। अब जो सारे फ्रेंड्स हैं उसके साथ खेलते हैं, कोई दूसरा एनिमल्स उससे दूर नहीं भागते। रॉजर स्कंक बहुत खुश हो जाता है और जब वो घर जाता है उसकी मम्मी से बताता है कि मेरे अंदर अब रोजेस की स्मेल आ गई, तो उसकी मम्मी बहुत गुस्सा होती है और कहती है कि तुम अभी मेरे साथ चलो, मैं अभी अप-, उस विजर्ड को अपनी अम्ब्रेला स्टिक से हिट करूँ, करूँगी जिसने तुम्हें चेंज किया। और मदर ने ऐसा किया भी रॉजर की। अब क्या होता है, ये बात सुन के जो जो होती है वो बहुत गुस्सा हो जाती है, क्योंकि वो चाहती है कि मॉमी को यानी कि रॉजर स्कंक की मॉमी को ऐसा नहीं करना चाहिए था, क्योंकि उसके अंदर तो कितनी अच्छी फ्रेगनेंस आ गई, उसने विजर्ड को हिट क्यों किया और वापस से उसको वो ऐसा बदबूदार स्मेली सा रॉजर स्कंक बना दिया। तो यहाँ तक हमने कवर किया था अपने chapter नंबर पार्ट नंबर 1 में। अब हम कवर करेंगे आगे की स्टोरी पार्ट 2 में। सो लेट्स कंटिन्यू। तो जब जो ने ये बात सुनी तो उसके फादर उसको स्टोरी सुना रहे थे, तो वो अपने फादर का मुंह बंद करने की कोशिश कर रही थी कि ये मत बोलो कि रॉजर स्कंक की जो मम्मी है उसने विजर्ड को मारा, लेकिन फिर भी वो मुंह नहीं बंद कर पाई अपने फादर का, क्योंकि वो डरती थी अपने फादर से कि कहीं मुझे चिल्ला ना दे। फिर आगे हम पढ़ेंगे inspiration came to her. Inspiration यानी कि to become motivated with something. अब वो बहुत मोटिवेटेड हो गई, बहुत इंस्पायर्ड हो गई। फिर वो कहती है, फिर, फिर आगे स्टोरी है, then the wizard hit her on the head and did not change that little skunk back. तो अब क्या बोलती है जो अपने फादर से, फिर बताऊं क्या हुआ फादर। अब विजर्ड आया, विजर्ड ने बहुत जोर से हिट किया मॉमी को उसके हेड पे, और स्कंक की, रॉजर स्कंक की जो रोजेस वाली स्मेल थी वो उसने चेंज नहीं करी।
तो फादर कहते हैं नो। फादर बोलते हैं नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ। The wizard said okay and Roger Skunk did not smell of roses any more. तो विजर्ड, तो फादर कहते हैं कि विजर्ड ने ऐसा कुछ नहीं किया। जो विजर्ड ने बोला ओके, जैसा उसकी मम्मी ने बोला उसने वैसा किया और उसकी स्मेल चेंज करके रोजेस से वापस वो पुरानी गंदी सी स्मेल दे दी रॉजर स्कंक को। He smelled very bad again, और फिर से उसके अंदर से गंदी सी स्मेल आने लगी। But the other little um om um um, तो ये बात सुन के बहुत डिस्टर्ब हो गई। कौन? जो। और वो ऐसे कहती है हाँ पर वो दूसरे एनिमल्स भागते, अपनी आधी अधूरी बात कहने लगी अपने फादर से। John, it's daddy story, shall daddy not tell you any more stories? तो डैडी बोलते हैं जॉन, यानी ये मेरी डैडी की स्टोरी है, अगर तुम ऐसे पूछोगी तो डैडी फिर तुम्हें आगे और स्टोरी नहीं सुनाएंगे। Her broad face looked at him through sifted light astounded. तो उसका जो बड़ा सा चबी चीक्स थे, चबी फेस था, वो बेचारा वो ऐसे घूर घूर के अपने फादर को देख रही थी और सिफ्टेड लाइट यानी जितनी भी कर्टन से धूप आ रही थी छन के उसके फेस पे, उस वो पूरी धूप में चेहरा उसका फेस ऐसे बेचारा बेचारो जैसे वो खड़ी हो गई थी और एस्टाउंड थी, यानी काफ़ी शॉक्ड थी कि बेचारा रॉजर स्कंक वापस से अपनी पुरानी गंदी स्मेल में आ गया और ये सब किसकी वजह से हुआ? उसकी मॉमी की वजह से हुआ। This is what happened then. Roger Skunk and his mommy went home and they heard woo woo woo, and it was the choo-choo train bringing Daddy Skunk home from Boston. तो जैक अपनी स्टोरी कंटिन्यू करता है और कहता है फिर ऐसा हो गया और फिर रॉजर स्कंक और उसकी मॉमी घर चले गए और वहां पे उनको वू वू और चू चू ऐसी ट्रेन की आवाज आई और ट्रेन में से घर कौन आया? रॉजर स्कंक के फादर आए बॉस्टन से। बॉस्टन क्या है? एक सिटी है यूएसए में। And they had a lima beans, celery, liver, mashed potatoes and pie oh my for dessert. और फिर रॉजर स्कंक, उसकी मॉमी और उसके डैडी ने सबने मिलके क्या खाया? लीमा बीन्स खाई। लीमा बीन्स क्या होते हैं? ऐसे बीन्स होती हैं, एडिबल बीन्स होती हैं वाइट कलर की, वो खाए। सेलरी खाई, यानी कि स्मॉल कल्टीवेटेड प्लांट्स, ऐसे पेड़ पत्ती पत्तियां जो छोटी छोटी लीव्स होती हैं वो खाई। सैलेड में यूजुअली हम ये यूज़ करते हैं। लिवर यानी किसी जानवर का, किसी एनिमल का लिवर खाया उन्होंने। मैश्ड पटेटोज यानी बिल्कुल मैश करे हुए आलू खाए उन्होंने। और पायोमाई नाम का ये डेजर्ट खाया, यानी कि स्वीट डिश खाई सबने मिलके। And when Roger Skunk was in bed, Mommy Skunk came and hugged him and said he smelled like her little baby skunk again and she loved him very much. फिर जब सोने का टाइम आया तो रॉजर स्कंक की मॉमी ने रॉजर स्कंक को बहुत ज़ोर से हग किया और उसको बहुत प्यार किया, बहुत लव किया और कहा दैट्स लाइक माई बॉय, अब तुम वापस मेरे पुराने रॉजर स्कंक वाले स्मेल वाले बेबी बन गए हो।
And that's the end of the story. और फिर जैक बोलता है और अब यहाँ पे स्टोरी खत्म होती है। बट डैडी व्हाट? तो जो कहती पर डैडी, तो डैडी कहते हैं क्या? Then did the other animals run away? तो वो पूछती कि अब वापस से उसके अंदर पुरानी स्मेल आ गई तो वो दूसरे एनिमल्स उससे दूर भागने लगे। तो डैडी कहते हैं no, because eventually they got used to the way he was and did not mind it at all. Eventually यानी कि इन दी एंड, फाइनली। तो डैडी कहते हैं नहीं, आखिरी में फाइनली सारे एनिमल्स को यूज टू हो गए रॉजर स्कंक के, यानी उनको आदत पड़ गई रॉजर स्कंक की, और फिर सब लोग उसके साथ नॉर्मली खेलते थे, कोई दूर नहीं भगता था उससे। व्हाट्स इवेंचुअलिटी? अब जो पूछती है ये इवेंचुअलिटी क्या है। अब जैसे पिछली सेंटेंस में मैंने आपको बताया था कि जैक ने बोला इवेंचुअली सब हैबिचुअल हो गए थे, तो इवेंचुअली जो वर्ड है उसको जो, क्योंकि छोटी बच्ची है, मिस प्रोनाउंस कर रही है और कह रही है इवेंचुअलिटी। तो डैडी उसकी बात समझ गए कि ये क्या बोलना चाह रही है, और फिर वो कहते हैं इन अ लिटिल वाइल, यानी कुछ समय बाद। उन्होंने उसको इवेंचुअली का मीनिंग बताया अपनी बेटी को। That was a stupid mommy. तो जो बहुत गुस्सा होती है और कहती है कि उसकी मॉमी कितनी स्टूपिड है, यानी अपने बच्चे की इतनी अच्छी फ्रेगनेंस उसने ख़त्म करवा दी। It was not, he said with rare emphasis and believed from her expression that she realized he was defending his own mother to her or something as odd. Rare यानी कि not occurring very often, यानी जो चीज़ बहुत रेयर है, बहुत कम बार होती है। एम्फेसिस यानी कि special value given to someone, जब आप किसी को स्पेशल वैल्यू दे रहे हो। तो जैसे ही जो ने बोला कि वो कितनी स्टूपिड मॉमी थी, तो डैड ने बोल, डैड ने कहा नहीं, वो नहीं थी, और उन्होंने ऐसा एक्सप्रेशन दिया जो बहुत रेयरली जैक के फेस पे आता है। और वो रॉजर स्कंक की मॉमी को बहुत वैल्यू देने लगे और कहने लगे कि नहीं, उसने ऐसा बिल्कुल नहीं किया, वो बिल्कुल सही मॉमी थी। तो जो सोचती है कि मेरे फादर रॉजर स्कंक की मॉमी को ऐसे सपोर्ट कर रहे हैं जैसे वो अपनी मॉमी को सपोर्ट कर रहे हैं। Now I want you to put your big heavy head in the pillow and have a good long nap. तो अब जैक बोलता है और अब स्टोरी ख़त्म हो गई है, अब मैं चाहता हूँ कि तुम अपना बड़ा सा भारी सा सर अब पिलो पे रखो और लंबी नींद में सो जाओ, क्योंकि उसने अब स्टोरी भी सुना दी और जो अब तक नहीं सोई थी। He adjusted the shade so not even a crack of day showed and tiptoed to the door in the pretense that she was already asleep. Tiptoed यानी कि वॉक क्वाइटली, बिल्कुल पैर दबा दबा के चलना। तो जैक ने क्या किया, उसने सारे कर्टन्स अच्छे से एडजस्ट के लिए कर लिए ताकि बाहर की सनलाइट की एक डॉट भी अंदर ना आए और जो सो जाए। वो पैर दबा दबा के चुपचाप दरवाजे की तरफ गया और प्रिटेंस किया, यानी कि अटेम्प्ट किया कि उसको पता था जो सोई नहीं है, लेकिन फिर भी उसने अटेम्प्ट किया कि जो को ये लगे कि जैक को लग रहा है कि मैं सो गई हूँ, और वो चुपचाप धीरे से दरवाजे के पास चला गया और ऐसा ऐसा प्रिटेंड किया कि जो सो गई है। But when he turn she was crouching on top of the covers and staring at him. Crouching यानी कि क्रॉलिंग वहीं पे। तो जैसे ही दरवाज़ा बंद करते वक्त जैक ने टर्न करके देखा तो जो अभी भी वहीं पे चादर के ऊपर क्रॉल कर रही थी और सोई नहीं थी। Hey, get under the covers and fall fast asleep, Bobby's asleep. तो जैक ने बोला उसको कि जल्दी से तुम सो जाओ और जल्दी से चादर पहनो अपनी, ओढ़ो जल्दी और जल्दी से सो जाओ, तुम्हारा छोटा भाई बॉबी कब का सो चुका है और तुम भी सो जाओ। She stood up and bounced gingerly on the springs. Gingerly क्या होता है? इन अ केयरफुल मैनर। वो उठ गई और धीरे से उसने बाउंस करके खड़ी हो गई उस कहाँ पे? स्प्रिंग्स पर। स्प्रिंग्स यानी कि मैट्रेसेस, गद्दों पर धीरे से वो उठ के खड़ी हो गई। डैडी व्हाट? फिर वो कहती है डैडी, तो वो गुस्से में कहता है क्या अब और क्या कहना है तुम्हें? फिर वो कहती है जो tomorrow I want you to tell me the story that that the wizard took magic wand and hit the mommy. Her plump arms chopped forcefully right over the head. तो फिर वो खड़ी होती है और वो कहती है अपने डैड से कि डैडी मैं चाहती हूँ कि कल आप मुझे एक दूसरी स्टोरी सुनाओ और उस स्टोरी में ऐसा होना चाहिए कि जो विजर्ड है उसने अपनी मैजिक वॉन्ड यानी जादू की छड़ी से मॉमी को उसके हेड पे जोर से हिट किया, क्योंकि रॉजर स्कंक की मॉमी ने गलत काम किया था। और उसने ये एक्शन भी करके बताया अपने डैडी को, ऐसे करके प्लम्प आर्म्स यानी मोटे मोटे आर्म्स उसने ऐसे करके भी दिखाया कि ऐसे मारना चाहिए विजर्ड मॉमी को। No, that's not the story. The point is that that the little skunk loved his mommy more than he loved all the other little animals. तो डैड ने बोला नहीं, मैं तुम्हें ऐसी कोई स्टोरी नहीं बताने वाला। क्यों? क्योंकि मॉमी अपने बच्चे को जो स्कंक था उसको बहुत लव करती थी और स्कंक भी अपनी मॉमी को बहुत लव करता है और स्कंक अपनी मॉमी को सबसे ज़्यादा लव करता है। कंपेयर करें अगर दूसरे एनिमल से तो वो अपनी मॉमी को उनसे ज़्यादा लव करता है। एंड मॉमी को पता है कि उसके बच्चे के लिए, स्कंक के लिए क्या सही है और क्या गलत है। No, tomorrow you say he hit that mommy, do it. तो जैक जो कहती है नहीं, आप प्रॉमिस करो कि कल आप मुझे बताओगे ऐसी स्टोरी जिसमें मॉमी को हिट किया है विजर्ड ने और आप प्रॉमिस करो मुझसे। वो अपने डैड से ऐसे इंसिस्ट करती है। She kicked her legs up and sat down on the bed with a great heave and complaint of springs as she had done hundreds, hundreds of times before. Except this time she did not laugh. Heave यानी produce a sigh, यानी ऐसे करना, इस तरीके से जब गुस्से में आ जाते हैं तो उसने गुस्से में अपने पैर उछाले ऊपर की तरफ और धम करके बैठ गई कहाँ पे, गद्दे पे, और ऐसे किया, हम्म, इस तरीके से किया। कंप्लेंट ऑफ स्प्रिंग्स यानी गद्दों के अंदर जो स्प्रिंग्स होते हैं वो जोर से उनकी आवाज आई। इस तरीके से जब भी गुस्सा हो जाती थी मस्ती में मजाक में जो, तो वो ऐसा करती थी। लेकिन इस बार वो बिल्कुल भी नहीं हंस रही थी, क्योंकि वो हंस भी नहीं थी, यानी वो बिल्कुल सीरियस थी, बहुत गुस्सा थी वो रॉजर स्कंक की मॉमी पर, मॉमी पर चाहती थी कि उसके फादर कल उसको एक नई स्टोरी बताएं जिसमें विजर्ड रॉजर स्कंक की मॉमी को जोर से हिट करे उसके हेड पे। सेट डैडी, वो कहती है बोलो डैडी कि हाँ आप मुझे सुनाओगे। Well we'll see, now at least have a rest, stay on the bed. तो डैडी अब थक गए, डैडी कहते हैं हाँ हाँ चलो देखेंगे कल, पर अभी थोड़ी देर रेस्ट करो और सो जाओ। You are a good girl, और तुम कितनी अच्छी बच्ची हो। He close the door and went downstairs, और कमरे का दरवाजा बंद करके वो नीचे चले गए उसके dad. Claire had spread the newspapers and opened the paint can and wearing an old shirt of his on top of her maternity smock was stroking the chair rail with a dipped brush. Maternity smock क्या होता है? A dress worn by ladies who are expecting a baby. ये जो ड्रेस आप देख रहे हो ऐसी लूज सी, इसको मटर्निटी स्मॉक कहते हैं। और ये वो ड्रेस होती है जो यूजुअली प्रेग्नेंट लेडीज पहनती है कि तब, क्योंकि बहुत लूज होती है और कंफर्टेबल होती है। तो जैसे ही जैक नीचे आया, उसकी वाइफ क्लेयर ने कुछ न्यूज़पेपर्स ऐसे बिछा के रखे थे और पेंट के कैन यानी पेंट के बॉक्सेस ढक्कन खोल के रखे थे, और उसने एक मैटरनिटी स्मॉक पहन के रखा था जिसके ऊपर उसने अपने हस्बैंड जैक की कोई ओल्ड टी शर्ट पहन के रखी थी ताकि पेंट में उसकी ड्रेस खराब ना हो जाए। और वो क्या कर रही थी, वो चेयर रेल यानी चेयर का जो हैंड रेस्ट होता है ना जिस पे अपन ऐसे हाथ रखते हैं, उसको स्ट्रोक कर रही थी, यानी जेंटली धीरे धीरे पेंट कर रही थी। Above him footsteps vibrated and he called, John, shall I come up there and spank you? तो अभी आधी सीढ़ी ही पहुंचा था जॉन नीचे की तरफ और उसको ऊपर पैरों की चलने की आवाज आ रही थी, यानी कि जो अभी तक सोई नहीं थी और घूम रही थी रूम में। तो नीचे से फादर ने चिल्लाया कि जॉन, क्या मैं अभी ऊपर आऊं और तुमको स्पैंक करूं, यानी कि एक थप्पड़ लगाऊं, तुम सोई नहीं अभी तक। द फुटस्टेप्स हेजिटेटेड, तो जैसे ही जो ने अपने फादर की आवाज़ सुनी वो हेजिटेट हो गई, यानी घबरा गई और वो चुपचाप जाके सो गई। That was a long story, Claire said. तो क्लेयर उसकी वाइफ बोलती है अपने हस्बैंड से कि कितनी लंबी कहानी सुना रहे थे तुम जैक जो को, कितनी लंबी स्टोरी सुनाई तुमने, काफ़ी देर लग गई तुम्हें नीचे आने में।
The poor kid, he answered, and with utter weariness watched his wife labour. Weariness यानी कि एक्सट्रीम टायर्डनेस, जो बहुत थक जाता है। तो जैक कहता है द पुअर किड, बेचारी बच्ची, वो सोना भी नहीं चाहती, पर फिर भी मैं उसको ज़बरदस्ती ऊपर सुला के आया हूँ। और वो बहुत थकी हुई हालत में अपनी वाइफ को पेंट करते हुए, घर के लकड़ी के सामान को पेंट करते हुए देखता है। The wood work, a cage of mouldings and rails and baseboards all around them was half old tan and half new ivory, and he felt caught in an ugly middle position. तो उसने देखा जितने भी लकड़ी के सामान थे, मोल्डिंग्स थी, रेल्स थी, बेसबोर्ड्स थी, सब उसके आसपास फैला हुआ था, जिनमें से कुछ हाफ ओल्ड टैन थी यानी कि लाइट ब्राउन कलर की थी, यानी कि अभी भी पुरानी थी, और कुछ हाफ न्यू आइवरी थी यानी वाइट कलर की, यानी कि कुछ वाइट कलर से अभी तक आधी अधूरी पेंट करके रख ली थी क्लेयर ने, और कुछ वुड वर्क अभी भी पेंट करना बचा था, इसलिए वो अभी भी ब्राउन ओल्ड कलर का था। और जब उसने देखा तो जैक को थोड़ा अजीब फील हुआ, वो अपने आप को एक मिडिल पोजीशन में पाया, यानी कि उसको समझ नहीं आ रहा था कि मैं कैसे रिएक्ट करूं। As and though he was well felt his wife's presence in the cage with him, he did not want to speak with her, work with her, touch her, anything. तो उसकी वाइफ तो नॉर्मली उससे बात कर रही थी, लेकिन उसको कहीं ना कहीं अपनी वाइफ से थोड़ी इरिटेशन हो रही थी। वो ना उससे बात करना चाह रहा था, ना उसके साथ उसकी हेल्प करवाना चाह रहा था, ना उसके साथ कोई काम कराना चाह रहा था, ना वो उसको टच करना चाह रहा था, कुछ नहीं, बस उसको अपनी वाइफ से कहीं से कहीं कुछ इरिटेशन हो रही थी। तो हम ये कह सकते हैं कि माइट बी अभी अभी ऊपर से वो अपनी बेटी जो को एक स्टोरी सुना के आया है, जिसमें उसने जो का रिएक्शन देखा कि कैसे वो डेस्परेटली रॉजर स्कंक की मॉमी को हिट करना चाहती थी। तो क्योंकि जैक को शायद ये लग रहा है कि जो अपनी मॉमी क्लेयर को पसंद नहीं करती, इसीलिए वो शायद रॉजर स्कंक की मॉमी को भी पसंद नहीं करी और इतने स्ट्रॉन्ग इमोशंस एक्सप्रेस कर रही है कि उसको भी हिट करे विजर्ड। यस, तो ये सब देख के शायद जैक इन्फ्लुएंस्ड हो गया है और इसीलिए वो अपनी डॉटर की मदर यानी जो की मदर जो उसकी वाइफ है क्लेयर, शायद उससे चिढ़ रहा है, पसंद नहीं कर रहा, शायद इन्फ्लुएंस हो गया है वो जो के रिएक्शन से और शायद इसलिए थोड़ी देर के लिए ऐसा बिहेव कर रहा है। So children, with this we come to an end of this chapter. I hope आपको chapter अच्छे से समझ में आ गया होगा। मैंने इस chapter को टू पार्ट्स में डिवाइड किया है, part one and this was part two. आपने अगर पार्ट वन नहीं देखा तो जल्दी से पार्ट वन देख के आइए ताकि आप अपनी स्टडीज कंटिन्यू करें पार्ट टू से। और अगर आपको यूट्यूब पे हमारे वीडियोस नहीं मिल रहे हैं तो आपको कुछ नहीं करना, आपको वेबसाइट पे जाना है हमारी, जो कि है magnet brains डॉट कॉम। जैसे आप वेबसाइट पर जाएंगे इस तरीके का पेज आपके सामने आ जाएगा जहाँ अलग अलग क्लासेस मेंशन है, class 12th, 11th, 10th, 9th and so on. For example आपको क्लास इलेवेंथ की english के वीडियोस देखने हैं तो आप क्लास इलेवेंथ पर क्लिक करिए। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने all the list of teachers आ जाएगी जो क्लास इलेवेंथ में अलग अलग सब्जेक्ट्स पढ़ाते हैं। जैसे मैं क्लास इलेवेंथ में english पढ़ाती हूँ, आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से वो सारी लिस्ट ऑफ वीडियोस आपके सामने आ जाएंगी जो क्लास इलेवेंथ में अब तक पढ़ाई गई हैं। कह लीजिए आपको क्लास इलेवेंथ की हॉर्नबिल बुक का फर्स्ट chapter की वीडियो देखनी है, the portrait of a lady का इंट्रोडक्शन, तो आप इस पर क्लिक करेंगे और chapter आपके सामने इस तरीके से प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। तो बच्चों आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से अगर आपको यूट्यूब पर वीडियोस नहीं मिल रही तो आप इजीली कैसे उसको एक्सेस कर सकते हैं वेबसाइट से। और एक चीज़ जो आपको बिल्कुल नहीं भूलनी है वो क्या है, do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel. तब तक लिए stay tuned, bye bye and take care.